हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी लोग सेहतमंद और बहुत अच्छे होंगे। वेल, आज मैं आपके साथ एक homemade dye shampoo share करने जा रही हूँ जो कि 100% नेचुरल है और बालों की कई सारी समस्याओं को दूर करने में सक्षम है। ये इतना इफ़ेक्टिव है, इतना बढ़िया है और इतने अच्छे से काम करता है कि आप इसे ज़रूर इस्तेमाल करें। सो चलिए लेट्स चेक आउट आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे एक लोहे की कढ़ाई लेनी है और इसमें ऐड करना है ड्राई आंवला। सूखा हुआ आंवला आपको 100 ml लगभग लेना है। मेज़रमेंट मैं आपको यहाँ 100 ml बोल रही हूँ, आप चाहे तो किसी मेज़रमेंट का यूज़ करें इस तरीके से या फिर एक बोल की हेल्प से भी ऐड कर सकते हैं। तो 100 ml के लगभग मैंने यहाँ पे लिया है ड्राई आंवला। और जितनी भी चीज़ें मैं यहाँ पे ले रही हूँ वो ड्राई फॉर्म में ले रही हूँ और आपको भी ऐसे ही लेना है। इजीली आपको ये अपने नियर मार्केट में मिल जाएंगी। इसके बाद आपको यहाँ पे लेना है सोप नट। तो सोप नट की मात्रा मैंने यहाँ पे बढ़ा के रखी है, क्योंकि हम यहाँ पे Homemade Shampoo बना रहे हैं और सोप नट एक बहुत अच्छा शैम्पू होता है, प्राकृतिक शैम्पू होता है और इसलिए इसकी मात्रा मैंने यहाँ पे थोड़ा बढ़ा के रखी है। 100 ml लिया है एंड थोड़ा सा और लिया है, आप मतलब डेढ़ कटोरी के लगभग यहाँ पे सोप नट रीठा का इस्तेमाल किया है। इसके अलावा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चार हरण। अगर आपके पास बड़ी वाली हरण है तो वो ऐड कीजिए, छोटी हरण है तो छोटी लीजिए, मैंने यहाँ पे बड़ी वाली ली है। और अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, ये ज़रूरी नहीं है, बट हाँ मैंने इसे ऐड किया है क्योंकि ये भी हमारे बालों के लिए अच्छी होती है। इसके बाद आपको 100 ml लगभग लेना है शिकाकाई। तो सारी ही चीज़ें ड्राई उसमें हैं, आप देख सकते हैं। इसके साथ आपको यहाँ पे लेना है 50 ml के लगभग मेथी दाना। मेथी दाना यहाँ पे मैंने हाफ रखा हुआ है, तो आपको इस तरीके से 50 ml मेथी दाना भी लेना है। जितनी भी चीज़ें ली हैं बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती हैं, बहुत ही ज़्यादा असरकारक होती हैं। अब आपको इसमें ऐड करना है एक से दो लीटर लगभग पानी। तो पानी को लेंगे और इसमें हम ऐड कर देंगे, डाल देंगे। पानी ऐड करने के बाद आपको इसे ओवरनाइट ढक कर के ऐसे ही छोड़ देना है, यानी कि पूरे एक रात के लिए आपको इसे ढक कर के छोड़ना है, ताकि जितनी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर रखी हैं उनमें अच्छे से पानी में ये सॉफ्ट हो जाएं और अच्छे से अपने जो तत्व हैं, गुण हैं, वो इस पानी में ट्रांसफ़र कर दें। तो इसके लिए आपको यहाँ पे एक प्लेट लेना है और उसे कवर कर देना है ओवरनाइट के लिए। So guys, next morning plate को हटा लेते हैं और देखिए कलर चेंज हो गया है, क्योंकि हमने रात भर इसे लोहे की कढ़ाई में छोड़ा था। हमने जितनी चीज़ें इसमें डाली थी उनके भी कलर इसमें निकले हैं, बाहर आए हैं, जिसकी वजह से पानी का कलर जो है वो चेंज हो गया है। और साथ ही जितनी चीज़ें हमने इसमें ऐड कर रखी हैं वो भी यहाँ पे सॉफ्ट हो गई हैं। अब आपको क्या करना है, सबसे पहला काम आपको ये करना है कि जो रीठा है उसके जो बीज हैं उसे यहाँ पे अलग कर लेने हैं, यानी कि रीठा के जो गूदा है उसको अलग करना है सेपरेट, और उसके बीज को अलग कर लेना है।
तो यहाँ पे बीज को अलग कर लिया है इस तरीके से और आप देख सकते हैं नेचुरली कितना ज़्यादा झाग हो गया है इस पैक में। अब आपको क्या करना है, इस पैक को लेके चलना है किचन में और इसे अच्छे से बॉयल करना है। तो मैं यहाँ पे आ गई हूँ किचन में और इसे हम तब तक अच्छे से बॉयल करेंगे जब तक कि पानी जो है वो और कम ना हो जाए। लेकिन उसके पहले आपको एक काम और करना है कि इसमें आपको एक गिलास पानी और ऐड करना है। हम शैम्पू बना रहे हैं तो शैम्पू की क्वांटिटी भी हमें थोड़ी सी अच्छी और थोड़ी बढ़ा के रखनी है। क्योंकि हम एक डाई शैम्पू बना रहे हैं इसलिए इसका प्रोसेस थोड़ा लेंदी है, लेकिन बहुत ज़्यादा असरदार है। जो चीज़ें इसमें ऐड कर रखी है वो बिल्कुल नेचुरल है, आप सभी को पता है। इस तरीके से थोड़ा सा मैश कर दीजिए और हमेशा हाथ में कोई ग्लव्स पहन के ही इसे कीजिएगा, अदरवाइज़ आपके नेल्स बहुत ज़्यादा ब्लैक हो जाएंगे और ये ज़्यादा टाइम तक ब्लैक ही रहते हैं, नॉर्मल होने में टाइम लगता है। इसलिए अपने हाथों को हमेशा कवर करके इस तरीके से आप थोड़ा प्रेस कर देंगे सॉफ्टली, थोड़े इस, बहुत सॉफ्ट है ये तो अच्छे से मैश हो जाएंगे इस तरीके से, तो ये पकने में और ज़्यादा बेहतर हो जाएंगे। तो आपको इस तरीके से इसे मैश कर लेना है एंड इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है एक एलोवेरा लीफ। जी हाँ, अगर आपके पास फ्रेश नहीं है तो आप एलोवेरा को स्किप कर दीजिए, अदरवाइज़ आप इसमें एक फ्रेश एलोवेरा लीफ डालेंगे तो बालों के लिए और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। बाल में सॉफ्टनेस तो आएगी ही, बाल में नेचुरल चमक भी बढ़ेगी। ये जो पैक है ये संपूर्ण एक ऐसा पैक है जो कि आपके बालों की हर एक समस्या को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा प्रभावशाली है, क्योंकि ये आपके बालों की से जुड़ी जो समस्या है, चाहे वो आपके स्कैल्प रूट से हो, जो बाल कमज़ोर हो रहे हैं, टूट रहे हैं, झड़ रहे हैं, सफ़ेद बाल की समस्या है या बाल ड्राई है, बालों में चमक नहीं है, उन सबको ये दूर करती है। ये ऐसे हर्ब्स हैं जो कि बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी होते हैं। आपको एक एलोवेरा को एजेस को कट करना है, अच्छे से वॉश करके इसे छोटे-छोटे पीसेस में कट करके इसी पैक में आपको डाल देने हैं ताकि साथ में ये सब अच्छे से बॉयल हो जाएं। अब आपको यहाँ पे इसे मीडियम फ्लेम पे बॉयल करना है, पकाना है कि इसकी क्वांटिटी जो है पानी की वो कम हो और साथ ही साथ जितनी भी चीज़ें इसमें ऐड कर रखी हैं वो अच्छे से एक दूसरे में मिक्सअप हो जाए, पक जाए, बहुत ही अच्छे से आपको इसे करना है।
सो गाइज़ यहाँ पे देख सकते हैं पानी की क्वांटिटी भी कम हुई है और साथ ही हमने जो चीज़ें इसमें ऐड कर रखी थी वो अच्छे से यहाँ पे पक चुकी हैं। एलोवेरा का कलर जो आप देख सकते हैं एलोवेरा का वो भी चेंज हो गया है और इसके जो जेलीनेस है जो अंदर से वो भी काफ़ी निकल गए हैं। अब आपको क्या करना है, गैस के फ्लेम को यहाँ पे आपको बंद करना है और इसे छोड़ देना है कंप्लीट ठंडा होने के लिए। बिल्कुल पूरी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद आपको नेक्स्ट प्रोसेस करना है। तो यहाँ पे हम इसे छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। सो गाइज़ आप देख सकते हैं यहाँ पे कम्प्लीटली ये ठंडा हो गया है। अब इस तरीके से फिर से ग्लव्स को पहनेंगे और इसे बहुत ही अच्छे तरीके से आपको मैश करना है। इनकी जितनी भी क्वालिटी है, गुडनेस है, पानी में तो आ ही चुकी है, लेकिन और ज़्यादा इसे आपको इस तरीके से मैश करके फिर स्ट्रेन कर लेना है। तो यहाँ पे एक छन्नी ले ली है, नीचे एक अनदर बोल रखा हुआ है और आपको मैश करते हुए ही इसे स्ट्रेन करना है। स्ट्रेन इसलिए ताकि हमारा जो शैम्पू है वो अलग हो जाए। तो कम्प्लीटली आपको पूरा स्ट्रेन कर लेना है। एंड स्ट्रेन करने के बाद भी आप देख सकते हैं कितना झाग है इस पैक में। तो इसलिए अब आपको यहाँ पे थोड़ी देर के लिए आधे घंटे इसे छोड़ दें ताकि अच्छे से मिक्सअप हो जाए। आधे घंटे बाद आपका शैम्पू रेडी हो गया है बन करके। ये नेचुरल शैम्पू है जिसमें आपको नेचुरल झाग मिलेगा। इसके अलावा इतने पोषक तत्व हैं इस शैम्पू में कि आप मार्केट के शैम्पू को तो फिर भूल ही जाइए, वो क्या असर करेगा जो आपके बालों में नेचुरल शैम्पू जो आप घर में खुद से तैयार करती हैं वो करेगा। इस तरीके से एक किसी भी बॉटल में या खाली कंटेनर आपके पास हो उसमें से फिल कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पे हमारा शैम्पू हमने ऐड कर लिया इसे एक बॉटल में। इसे आपको इस्तेमाल कैसे करना है, आप जब भी हेयर वॉश करने जा रहे हो तो इसे किसी एक अनदर बोल में आप निकालेंगे, उसमें कुछ भी ऐड नहीं करना है, उसी शैम्पू से अपने बालों में लगाना है और थोड़ा-थोड़ा रब करना है, मसाज करनी है बालों की और वॉश कर लेना है। यानी आप जब भी शैम्पू करने जा रहे हो तब आपको कोई एडिशनल शैम्पू जो अपना है वो नहीं लेना है, आपको इसी शैम्पू का इस्तेमाल करना है अपने बालों के लिए, अपने बालों में लगाना है, अच्छे से इसे मसाज करना है एंड वॉश करने लेना है। इवनिंग में आप oiling कीजिए और नेक्स्ट मॉर्निंग अगेन से फिर शैम्पू कीजिए। मतलब नॉर्मली जैसे आप शैम्पू यूज़ करती हैं अपने बालों में उसी तरीके से आपको इस शैम्पू का इस्तेमाल करना है अपने बालों में और आपको इसे हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना है। बिल्कुल नेचुरल रेमेडी है और साइड इफ़ेक्ट इसके कुछ भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ फ़ायदे हैं। आशा करती हूँ आज की रेमेडी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चलिए फिर से मिलते हैं एक अनदर वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।